हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ पोचो अमरान खान सैनिट में तुमने तीजी के निश만 को वोट दिया था या नहीं दिया था बोलो अगर मैं जूट बोलता हूं तो मैं मुझरम लेकिन अगर मैं सच बोलता हूं अमरान खान मुझरम जर्दारी और इमरान खान एक ही सिक्के के दो रुख दोनों अवाम को धोका दे रहे हैं पीपल्स पार्टी और तहरीक इनसाफ ने कुछ नहीं किया कौम ने नाहली का फैसला मुस्तरत कर दिया नवास शरीफ का सांगला हिल में जलसे से धुआ धार सिताब जो एक दूसरे को सबसे बड़ी बिमारी कहते थे आज आपके लीडर के खौफ से शेर के खौफ से इनको हाथ मिलाने पड़ गए है सांगला हिल में ये वोट मांगने आए तो एक नारे से इनका इस्तक्बाल करना जर्दारी इमरान जर्दारी इमरान जर्दारी इमरान भाई भाई के नारे जम्हुरियत की आस्तिन में छुपे साम बाहर आ गए अवाम की तोहीन का कोई नोटिस नहीं लेता मर्यम नवाज का जलसे से खिताब चोड दर्वाजे से साज़श करके कोई लीडर नहीं बनता हम्दा शहबास की भी तनकीश दिल कहता है कि नवाज शरीफ का नाम जब आए तो उससे पहले वज़ियादम लगे वज़ियादम नवाज शरीफ वज़ियादम के खाब देखने चोड दर्वाजे से साज़श करने से कोई लीडर नहीं बनता नवाज शरीफ बरने के लिए बड़े पापड बेलने पड़ते हैं वो जो कहते थे के रोक सको तो रोक लो देखो हमने रोक लिया वफाग में भी एक्तिदार में वजीर आला भी इनका छोटा भाई जो आब बड़ा भाई बन गया है फिर भी दोहाई देते फिर रहे हैं के मुझे क्यूं निकाला शेर की कच्छार पर तीर से वार मिया साहब चावी वाला खिलोना करा इलेक्शन में शिकस देने का दावा जो पारलिमेंट में होकर पारलिमान का तकद्दूस ना करा सका वो जेल से वोट का क्या एहतराम कराएगा बिलावल की नवाज शरीफ पर तंकीद सियासी लिखाई पढ़ाई का भी तशकरा सदर जर्दारी ने आपको अभी सिर्फ एक सबक पढ़ाया है कुछ और सबक भी आपको पढ़ाएंगे आप ना सीके तो एक ऐसा यूटर्न आएगा जिससे आप सियासत छोर कर वापस क्रिकेट की तरफ चले जाएंगे आसे जर्दारी और नवाज शरी ये दोनों जिमेदार हैं इस मुल्की जो आज मुल्क के हलात है तारीखी करदा चड़ा हुए पाकिस्तान है ये दोनों बिटे इंशालला अकटी गिलेंगे दो हजार अठारा के इलेक्शन में काम्याबी का दावा जर्दारी को सेदर बनाने या अलाइंस का कोई अमकान नहीं बिलावल बताएं वाले बगैर मेहनत अरब पती कैसे बन गए कराची में इमरान खान की गरजबरत मैं बेवी बिलावल से पूछना चाहता हूँ कि दस साल आपकी हुकूमत रही है दस साल में कराची में और अंद्रूने सिंद में कोई चीज बताएं आपने ठीक की है त्यासित में दरवाजे खुले रहते हैं खुर्शी चाका तरीक इनसाफ से सीट एज़स्मेंट के सवाल पर जवाब अलेक्शन मिलकर लड़ने का मामला मुस्तक्बिल में देखा जाएगा सक्कर में गुफ्त गुफ्त पहली बार मुताहदा का यौमे तासीज भी तक्तीम सरदार एहमद ने फारुक सत्तार को हक पर करार दे दिया मुताहदा पी आई बी का लियाकत अबाद फ्लाई ओवर पर पावर शो शाराए पाकिस्तान और अत्राफ में बद्तरीन ट्राफिक जैम बहादुराबाद वालों ने निश्टर पार्क में पतंगे सदा ली जर्दारी कहते हैं चक्कर चलाया और इमरान को फसाया कप्तान का कहना है गंद में पीपल्स पार्टी को नहलाया एहतिसाब और करप्शन के चाचे मा में सैनिट में कट्थे हो गए धोलकी पर बंदरों की तरह नाचने वालों को सियासत से निकालना होगा फजल रह्मान का कोट अद्दू में खिताब सियासत और शराफत कप्तान के करीब से नहीं गुजरी शफाफ इंतिखाबात हुए तो A.N.P. का कोई मकाबला नहीं कर सकता जिनात से नहीं लड़ सकते असफंद्यार वली का नोशेर हमें खिता निगरान वजिर आजम गैर मतनाज़े शफ्सियत होनी चाहिए सिराज अलहक ने डॉक्टर अब्दलकदीर खान का नाम औहदे के लिए तजबीस कर दिया अमीर जमात इस्लावी का करक में जलसे से खिताब नियासाब कल भी मैंने का बज़र्ग हैं हमारे लीडर हैं पाकिस्तान के वो जो चाहें कें तो ये तो मेरा किरदार अभी थाबित करेगा कि मैं सियासी हूँ या गैर सियासी हूँ स्टेबलिश्मेंट या किसी पर इल्जाम लगाना ये तो सियासत है वो सियासत कर रहे हैं बेसिकली सैनेट इलक्शन शफाफ थे establishment या किसी पर इर्जाम लगाना सियासत है वोट लेकर चेर्मन मुन्तखब हुए साधिक संजरानी की मीडिया टॉक फिक्रम कुलसूम नवास की लंदन में तबेद बिगड़ गई अस्पताल मुन्तखिल शोहर और बेटी से मुलाकात की खाहिश का इजहार नवाद शरीफ का एहलिया को टेलिफ़ोन पांच मिनट तक गुफ्तगू जॉक्टर्स का कल तमाम टेस्ट दोबारा कराने का फैसला खाजा असिफ के खिलाफ केस नैब ने पीटी आई रहनुमा उस्मान डार्स से मौपनत मांग दी जस्तावेजी सबूत और शवाहित पेश करने की हिदायत अदलिया अपने आईनी दाइरे अफ्तियार में रहकर काम कर रही है वन्यादी हुकूप का निफास करें तो कहते हैं मुदाखलत की जा रही है चीफ जस्टिस साकिम निसार का लाहौर में तकरीब से खिताब पुझाब हकूमत और पाक फजाया के दर्मयान फोर्ट मन्रो में कैलिट कॉलिज की तामीर का मौहिदा मिलकर कौम की फलाव बहबूत के लिए काम करना होगा शिबाश श्रीफ और एर चीफ का तकरीब से खिताब देश्ट गर्दों की तमाम पनागाहें खट्म करती मसला कश्मीर हल किये बगएर भारत से अम मुम्किन नहीं बीजी आईस पियार मेजर जरनल आसिफ गपूर का गल्फ नियूस को इंटर्वियू देश्ट गर्दी के खिलाब जंग जीतने के लिए पाकिस्तान से मदद तलब अफगान सदर की नासिर जंजुआ से मुलाकात कौमी सलामती के मुशीर ने तालबान से मुजाकरा को रोश्टनी की किरन करार दे दिया मुल्कीर उपरेशन रदल फसाद कोईटा देरा बुक्ती समयत कई इलाकों में आक्शन पांच देश्टगर्द गिरफतार छे ने हत्यार डाल दिये असला और बारू दरामत एक मिनट में पांच भारती लड़ा का तयारे तबह करने का कारनामा 1965 की जंग के हीरो एमेमालम की आज पांच भी बरसी कराची में कश्टियों पर भी फारिंग होने लगी इबराहीम हैदरी में एक माही गीर जांबहा दो जखमी खारादर में भी एक शक्स का कतल कराची के लाके औरंगी टाउन में तेज रफ़तार डंपर ने मोटर साइकल सवार को कुचल दिया शेहरी मुच्टाहिल गाड़ी फूंग दिया चन्द महीने पहले ये गर्नेडर टैग हुआ था एक बंगले पे और उसमें भी जो बात हमारे सामने आई है वुकीज के आपस की लड़ाई थी शेहरे काइप में पी-एस-ल मैच्चस पर जुआ डिफेंसे पंदरा मुल्जम के रफ़तार सत्य पर लगे तीन अरब हुंडी से दुबाई और भारत भेजे जाने का इनकिशाफ साड़े छेह लाख रुपे की मुल्की और गर्मुल्की करंसी बरामर लाहौर में शाही खेल, पोलो मैच्च में सरफट दौटते गोड़ों की धाफ खिलाडियों के गोल पर गोल, सवातीन की बड़ी तादात लुद्पंदोर सिशावों में बैनल सुभाई गेम्स का रंगा रंग मिला पंद्रा सौ खिलाडियों की शिर्कत, कयूम स्टेडियम में टीमों का मार्च पास्ट मशल रोशन, रिवायती रक्स ने तकरीब का रंग दोबाला कर दिया रंदन समयत कई शहरों में बरवारी से निजाम जिन्दगी ठप तोसो से जायत परवाजे मनसूख, शाराहों पर सैक्रो गाड़ियां फ़स गए रूस में सदारती इंदखाबात के लिए पोलिंग, विलाजी में प्यूटिन के चौथी बार भी मुन्टखब होने के कवी इमकाना तुर्क हमायत यास्ता फोर्सिस का शाम के कस्बे अफरीन पर कबजे का दावा, कुर्द हीरो का मुझसमा गिरा दिया गया आहम इर्मारतों पर तुर्की और फी पीरियन आग्मी के परचमना पेस्बुक सार्फीन का डेटा लीख होने का इनकिशाफ, मालूमात थर्ड पार्टी को देने पर अमरीकी फर्म का कॉंट्राक्ट मनसूख, रम की इंतिकावी टीम पर चोरी शुदा मालूमात इस्तेमाल करने का इल्जाफ अमरीका और यॉर्पी मुमालिक में सेंट पेट्रिक्स टेपर रंगा रंग तकरीबा, दरियाए शिगागो का रंग सब्स, जॉर्जिया, न्यू यॉर्क, लंडन में मिलिटरी बैंग्स की परेड सबसे पहले आपको बताएं, चौनतीस साल में पहली बार मुताहिदा का यौमे तासीस भी तकसीम हो गया है मुताहिदा पी आई बी ने लियाकत अबाद फ्लाइ ओवर पर पावर शो किया, शारह पाकिस्तान और अत्राफ में इसके विज़ा से बत्तरीन ट्राफिक जैम हो गया, जबके बहादर अबाद वालों ने निश्टर पाक में पतंगे सजाली जी हाँ, मुताहिदा आज भी मुताहिद दिखाए न दी, एक बार फिर तकसीम होती दिखाए दी, यूमे तासीस के मौमने पर खलीज भी बच्ती जा रही है और इस मौके पर कारकुनान भी तकसीम दिखाए दिये, शाम का वक दिया गया था जलसा शुरू होने का लेकिन काफी देर तक पिंडाल न भर सका, पहली बार मुताहिदा कायों में तासीस भी तकसीम हो गया है मौताहिदा पी आई बी ने लियाकत अबाद फ्लाइ ओवर पर पावर शो सजाया, शाराए पाकिस्तान और अतराफ में बत्तरीन ट्राफिक जैम हो गया इसके बाइस शेहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा जबके बहादर अबाद वालों ने निश्टर पार्क में पतंगे सजा ली है एक जाने बाप मनाज़र देख रहे हैं मतहदा पी आई बी लियाकत अबाद फ्लाइ ओवर के और दूसरे जाने मनाज़र हैं बहादर अबाद वालों के जहां पर निश्टर पार्क में पतंगे सजाए गई है एक जाने बाप देख सकते हैं कामराण टेसोरी और दूसरे जाने मेर कराची वसीम अख्तर खिताब कर रहे हैं तो आज यौमे तासीस मनाया जा रहा है मतहिदा कामी मूव्मेंट का लेकिन ये बिलकल भी मतहिद नजर नहीं आ रही पार्टी दो मुख्तलिफ मकामात पर ये यौमे तासीस मनाया जा रहा है कोशिश बहुत की गई सालिसों की जानब से कि किसी तरह से कोई अग्रीमिन्ट हो जाए और एक ही जगा यौमे तासीस मनाया जाए लेकिन बहादराबाद वालों की जानब से फौरी तोर पर निश्टर पाक का ऐलान कर दिया गया जबके फारुक सतार चाहते थे कि मजारे गाइद पर दोनों कट्थे होकर यौमे तासीस मनाये आज दिन भर सियासी हल चल रही सांगला हिल में नवाज शरीफ ने खिताब किया और मुकालिफीन को ललकारते हुए कहा कि जर्दारी और इमरान एक सिक्के के दो रुट हैं तहरी के इनसाफ ने सेनिक में विबल्स पार्टी को वोट दिया कहा कप्तान नया पाकिस्तान बनाते बनाते पुराने पाकिस्तान की तरफ चल दिये संगला हिल में खिताब करते हुए साबक वजीर आजम का कहना था कि आवाम ने उन्हें निकालने का फैसला पुबूल नहीं किया अन्धेरों को बगाया है आंकरने वारे लोग है बिजली लेकर आए हैं मोटर वे बनाई हैं सीपेक बनाया है पीपल्स पार्टी ने यहीं इमरान की पार्टी ने कोई ऐसा काम किया है पूछो इमरान खान सेनट में तुमने तीहीर के निशान को वोट दिया था या नहीं दिया था बोलो अगर मैं जूट बोलता हूं तो मैं मुझरम लेकिन अगर मैं सच बोलता हूं इमरान खान मुच्रिम ये जर्दारी और ये इमरान खान ये दोनों एकी सिक्चे का नाम है एकी सिक्चे का कभी मोरे भी अवाम के साथ मुखलिस हुए है अब इकवारी फेर नहीं यार बार बार नवाज श्रीच को निकालने का फैसला है सांगला हिल के आवाम ने उसको कभूल नहीं किया मेरे उपर कोई करप्शन का केस नहीं है कोई NICL का केस नहीं है कोई EOBI का केस नहीं है कोई Rental Power का केस नहीं है कोई Kotecna का केस नहीं है देखो वोट को इज़त दोगे का मतलब ये है आप अपने हाप को इज़त दोगे बोलो आप भी मेरे कदम से कदम मिलागे चलोगे मैं चलूँगा आपके साथ मैं चलूँगा आपके साथ आप मेरे साथ चलोगे पाकिस्तान तो जहा नवाज शरीफ आज खूब गर्जे बरसे वही मरियम नवाज ने भी जर्दारी इमरान भाई भाई के नारे लगवा दिये कहती हैं अबाज शरीफ के खौफ से एक दूसरे को चोर और बेमारी कहने वालों ने हाथ मिला लिये जम्हूरियत की आज स्थीन में चुपे साथ बाहर आ गए अबाम की तोहीन का कोई नोटिस नहीं लेता चेर्में सेनेट के इलेक्शन्स में मंडिया लगी मेंबर्स को तोड़ा गया वो बाईस करोड अवाम की तोहीन है यहां अवाम की तोहीन का नोटिस नहीं होता शक्सियाद की तोहीन का नोटिस होता है नवाज शरीफ की हार नहीं हुई नवाज शरीत की जीत हुई है कत्पतलियों ने अवाम का फैसला असान बना दिया है चेहरों पर से निकाब उठ गए है जमूरियत की आस्तीन में जितने भी साम छुपे हुए थे सब आइस्ता आइस्ता करके बाहर आ गए है जब दो हजार अठारा में सामला हिल में ये वोट मांगने आए तो एक नारे से इनका इस्तक्बाल करना जरदारी इमरान भाई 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 जरदारी इमरान जरदारी इमरान जो वोट आप इमरान खान को दोगे वो जरदारी को जाएगा जो वोट आप जर्दारी को दोगे वो इमरान खान को जाएगा ये अंदर से एक ही है नजरिया भी एक है नजरिया वैसे है कोई नहीं इनका जो एक दूसरे को सबसे बड़ी बिमारी कहते थे आज आपके लीडर के खौफ से शेर के खौफ से इनको हाथ मिलाने पड़ गए है दुनिया की अदालती तारीख का शायद पहला मकदमा है जिसमें सजा उस इल्जाम पर सुनाई गई जो दर्खास गुजारने लगाया ही नहीं था इतसाब सिर्फ नवाज शरीफ का नहीं इतसाब सब का हिसाब लो इंतकाम मत लो और एक आखरी नारा लगाओ मेरे साथ मोहरे और कट पुतली सियासत्दान ना मच्जूर दूसरे जानेब हमजा शहबास कहते हैं नवाज शरीफ लोगों के दिलों के वजीर आजम है उहदे आते जाते रहते हैं चोड दर्वाजे से साथशें करके कोई लीडर नहीं बनता इमरान खान कभी धांदली और कभी कंटेनर के पीछे चुते हैं लीगी रहनमा सांगला हिल में जलसे से खिताब कर रहे थे नवाज शरीफ साब का नाम लेता हूँ तो काइद का नाम लेने से मज़ा नहीं आता सांगला हिल वालो मेरा दिल कहता है कि नवाज शरीफ का नाम जब आए उसे पहले वजियादम लगे वजियादम नौज शरी वजियादम के खाफ देखने चोर दर्वादे से साथ शे करने से कोई लीडर नहीं बनता नौज शरी बरने के लिए बड़े पापड बेलने पड़ते हैं इमरान खान तभी धांदिली के पीछे छुपते हो सबी कंटेनर के पीछे चुपते हो साथ से करते हो जांगीर तरीन के जहाद में उड़ते फिरते हो आज देख लो नौज शरी जिसकॉलिफाई हो गया लेकिन लोदरा के जिमरी एलेक्शन में जांगीर तरीन का जहाद क्रेश हो गया है और इसे पहले इमरान खान ने बिलावल भुटो को बेबी करार दे दिया कहते हैं कि चेमिन पीपल्स पार्टी अपने वालिद से पूछें कि बगैर मेहा तरफाती कैसे बन गए दरदारी को सदर बनाने या अलाइंस का कोई अमकान नहीं इशारो के नायों में मुट्हिदा क्यामत को भी शदीद तनकीद का निशाना बनाया मैं बेबी बलावल से पूछना चाहता हूं कि 10 साल आपकी हुकूमत रही है 10 साल मैं कराची में और अंदूने सिंद में कोई चीज़ बताएं आपने ठीक लिया अवाम के लिए तालीम, सहित, गंदगी, चीफ जस्टिस के बयान पढ़ ले साफ पीने का पानी आप नहीं दे सकते हैं आप पानी नहीं दे सकते हैं एक और सवाल मैं आपके पास छोड़के जा रहा हूं कभी अपने वालत साथ से पूछे हैं कि वो यह अर्बोपती बने कैसे हैं आसे जर्दारी और नवाज़्टी ये दोनों जिम्मेदार हैं इस मुलकी जो आज मुलक के हलात हैं तारीखी करजा चड़ा हुआ पाकिस्तान ये दोनों बिटे इंशालला अकट ही गिरेंगी ये दोजार अठारा में दोनों बिटे गिरेंगी कराची में एक चेंज की जुरूट है जो कॉमिलेशन कराची में पिछले तीस साल से चला आ रहा है वो बड़ा वाज़िया कि वो कराची के मसले हर ली कर सके कराची में एक भियास सिस्टम चाहिए है लोकल कराची में पार्टी पावर में आती है उसका पेस कराची नहीं है एक पेस कराची में है दूसरा उनका इंटरस्ट कराची में नहीं और वो सिर्फ कराची को इस्तमाल करते हैं पैसा बनाने के लिए जो कराची की पार्टी थी उनका भी जो बड़ी देर तक लीडर वो बायर लंडन में एजबे रोड पे बैठके हुकूमत करता थी वो यहां नहीं था और इसलिए आज आप देख रहे हैं कि कराची जो पाकिस्तान का फारेंशिल कैपिटल है उसके हलाथ आपके साथ है और आज बिलावल भी पीछे ना रहे एक तीर से कई शिकार कर दिये पिपल्स पार्टी के चैमेन ने कहा कि जो कहते थे रोक तको तो रोक लो वो देख ले पिपल्स पार्टी ने उन्हें रोक लिया वजिर आजम के हल के कोटली सतिया में जलसे से खिताब करते हुए बिलावल ने नवाश शरीफ को सबसे बड़ा चाबी वाला खिलोना करार दिया और कहा के आशित गरदारी ने इमरान खान को एक सबक पढ़ाया है और मजीद पढ़ाना अभी पार्ती है रोक सको तो रोक लो देखो हमने रोक लिया आज भी मियास साब से बड़ा चाबी वाला खिलोना कोई नजर नहीं आता अब ये चाबी खिलोने के अंदर तूट कई है आप रजा रबानी को अपनी लिराई के लिए ठाल बनाना चाबते थे अब अहर आने वाले अलेक्शन में शिकास आपका मुकदर होगी जो पारलमान में रहकर पारलमान का तुकदस ना कर सका वो अब जेल में बैठ कर वोट का क्या तुकदस करेगा मिया साब की जमाद वफाग में भी एक्तिदार में पंजाब में भी एक्तिदार में वजीर आला भी इनका छोटा भाई जो आप बड़ा भाई बन गया है फिर भी दोहाई देते पिर रहे हैं के मुझे क्यू नकाला आप में पी आए और स्टील मिल जैसे बड़े कोमी एदारे को प्राइविटाइस करने का मनसुबा शुरू किया हुआ है सुनो मिस्टर मशीर खिजाना सहाब ये आपकी दुकान पर रखा हुआ माल नहीं जिसको आप बेचने की फिकर में हो मैं ये एदारे बेचने नहीं दूँगा एर ब्लू वजीर आजब पी आए को तबा करके बेचना चाहता है और तो और मुलतान मेट्रो बस भी एक इंटरनेशनल करॉप्शन स्कैंडल है खान साथ सदर जिर्दारी ने आपको अभी सिर्फ एक सबक पढ़ाया है आने वाले वक्तों में कुछ और सबक भी आपको पढ़ाएंगे आप ना सीके तो एक ऐसा यूटरन आएगा जिससे आप सियासत छोर कर वापस क्रिकेट की तरफ चले जाएंगे और वहाँ बॉल टैंपरिंग का शौक पुरा करेंगे मैं आप से अपील करता हूँ कि पंजाब को जाती उम्रा और बनी गाला की नफ्रित की सियासत से आजाद करने के लिए पाकिस्तान पीबल्स पार्टी का साथ दे मौलाना फजुर रह्मान तो कहते हैं कि जर्दारी और कब्दान एक दूसरे को धोका दे रहे हैं एतसाब और करप्शन के चाचे मामे सैनिट में कट्टे हो गए वो कोट अद्दू में खिताब कर रहे थे हमारे सैनिट का अलेक्शन होता है तो वो दोनों एक दूसरे को चोर कहने वाले वो एक स्टेज पर और एक पर फार्म पर नजरा रहे हैं जरदारी साब कह रहे हैं मैंने जो चक्कर चलाया किस तरह उस में मैंने इमरान खान को फसाया इमरान खान कहता है मैंने जो गंद पैदा किया किस तरह उस गंद में जरदारी साब को नहलाया एक इसाब का चाचा मामा बनता है और दूसरे को करप्षन का चाचा मामा कहते हैं और वक्त आता है तो दोनों करप्षन के मामें चाचा ये कठे बैठ जाते हैं कि डोल की पर ये बांदरों की तरह नाचते हैं इन सियासतदानों से मुल्क को निकालना है एन पी के सरबरास फंदेर वली ने कहा है कि इमरान खान के आने से सियासत में शराफत खत्म हो गई शफाफ इन पी का कोई मुकाबला नहीं कर सकता लेकिन जिनात से नहीं लड़ सकते उनों शेहरा में जलसे से खताब कर रहे थे कप्तान की सियासत पे आने से सियासत शिशराफत खतम हो गई पहले लोग कहते थे कि घोड़े बिक रहे हैं इस पर तो सेनेट के एलेक्शन में गोड़े चोने जी पूरे के पूरे अस्टबल बिके और फिर भी वो बिकने वाला कहते हैं जी मुझे पता नहीं अगर इनसान वोड़ देते हैं तो इन्शाला इस सूबे में एन पी से बगएर कोई भी हुकूमत नहीं बना सकता अगर जन्नात आ गए और फरिष्टे आ गए तो उतका मुकाबला पिर हमारे बज़ की बारते और सियासत में कुछ भी हर्फे आखिर नहीं होता सियासत में दर्वादे खुले रहते हैं अपोजिशन लीडर खुर्शीच चाह का ऐसा कहना है खुर्शीच चाह ने पी टी आई से सीट एज्जेस्मेंट के सवाल पर ये जवाब दिया उनका ये भी कहना था कि एलेक्शन मिलकर लड़ने का मौमला मुस्तक्बिल में देखा जाएगा सेनिट एलेक्शन के बाद बाते हो रही थी और मुकालिफीन भी तनकीद का निशाना बना रही हैं कि जर्दारी और इमरान अंदर से एक हैं ऐसे में ऑपोजिशन लीडर से जब सवाल किया गया सीट एड्रेस्मेंट से मुतालिक तो उनका कहना था कि सियासत में दरवाजे खुले रहते हैं झालाई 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 प्रवाजेंट से एक हैं